गुड मॉर्निंग साथियों, उम्मीद है कि मेरी आवाज़ बढ़िया आ रही, सब अच्छा चल रहा है। आज एक टॉपिक एक वीडियो में ख़त्म वाली सीरीज में पार्ट नंबर 25 आप देखेंगे, वीडियो नंबर 25, और टॉपिक होगा एवरेज यानी औसत, और इसका सब टॉपिक होगा दूरी और चाल पर आधारित प्रश्न। जैसे कुछ इस तरीके से आप इनको प्यार से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि यहाँ पर रुकने का वक्त मेरे पास नहीं है। नहीं देख पाए तो थोड़ा बैक करके देख लेना। ये बिल्कुल व्यवहारिक एग्जाम्पल हैं। आप लोग एक जगह से दूसरे जगह यात्रा किए होंगे। अगर आप बस से जा रहे हैं या अपनी कार से जा रहे हैं या फिर ट्रेन से जा रहे हैं, किसी भी तरीके से जा रहे हैं जो रोड मार्ग से जाती है, कोई भी वाहन, उसकी एक निश्चित चाल नहीं होती। जैसे मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हम एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं, 100 किलोमीटर एक एवरेज दूरी है, तो ऐसा नहीं कि हमने अपनी कार पे भाई स्टेयरिंग पे जो है पैर रख दिया तो अब भैया हाथ रख दिया तो अब सीधा 80 की स्पीड में यहाँ से बैठेंगे वहाँ जाके उतरेंगे। रास्ते में बहुत सारे जानवर आएंगे, इंसान आएंगे, राक्षस भूत प्रेत बहुत कुछ आएंगे, तो वहाँ पे गाड़ी धीम करनी पड़ती, रोकनी पड़ती है ना, एक निश्चित चाल जा नहीं सकती। तो जहाँ पर फोर लेन होगा वहाँ पर आप ज़्यादा स्पीड में जा सकते हैं, सड़क खाली होगी। जहाँ पर मार्केट होगी, स्कूल होगा, कॉलेज होगा, वहाँ पे आपका खड़ा भी होना पड़ सकता है, रुकना पड़ सकता है। तो एक निश्चित चाल नहीं हो सकती है ना। तो लेकिन अगर कोई आपसे पूछे कि भाई साहब कितनी स्पीड में आप आए थे, एक एवरेज चाल बताओ, तो ऐसी जगह पे कैसे आप एवरेज चाल बता पाएंगे? मान लीजिए आपको 10 किलोमीटर की दूरी खाली मिल गई, आपने 80 की स्पीड में चलाया, 5 किलोमीटर में जाम लगा था, आप बिल्कुल बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में फंसे थे, फिर 3 किलोमीटर आपने 80 में चलाया, ऐसे ऐसे करके आप पार्ट बाय पार्ट उनका एवरेज निकालोगे फिर दूरी के अकॉर्डिंग। ठीक है, मैंने इसमें बहुत ज़्यादा तो पार्ट नहीं किया, लेकिन 2-3 पार्ट में मैं आपको एवरेज बताऊंगा। चलिए आइए देखते हैं। कह रहा कि एक शहर प्रयागराज से सुल्तानपुर, यानी प्रयागराज से अवध, अवध के जस्ट सटा हुआ जिला है सुल्तानपुर, अयोध्या का, मतलब अयोध्या के जस्ट बगल। इसकी एक एवरेज दूरी 100 किलोमीटर आप मान लीजिए प्रयागराज से। कह रहा है कि जिसकी दूरी 100 किलोमीटर है उसमें से 60 किलोमीटर की जो दूरी है वो 30 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से तथा बाकी की जो 40 किलोमीटर की दूरी है वो 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चली गई। तो ये बताओ कि एवरेज चाल क्या होगी? मतलब एक बस है जो जा रही है, ये इस तरीके से चल रही थी, इसका औसत चाल क्या होगी? तो जानते हो औसत क्या होगा? आप ऐसे लिखोगे औसत चाल बराबर, जानते हो पहले बात तो आप ये जान लो चाल बराबर क्या होगा। चाल बराबर होगा दूरी बटे समय, यही होता है ना। तो औसत चाल बराबर कुल दूरी बटे कुल समय। भाई साहब कुल दूरी कितनी है? कुल दूरी 100 किलोमीटर है, लेकिन कुल समय कितना लगा है? समय के बारे में तो कहीं पता ही नहीं है, कहीं कुछ चर्चा ही नहीं हो रही। तो पहले तो समय निकालोगे तभी आप औसत निकाल सकते हो। आओ देखो इधर, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे हम हल करेंगे। पहले देखिए कि 60 किलोमीटर की जो दूरी है वो 30 की स्पीड में चली है, ठीक है। तो आप यहाँ क्या लिखेंगे, देखो भाई साहब इसका जो सूत्र होता है चाल बराबर दूरी बटा समय होता है। यहाँ से मैं फार्मूला आपको बना के दिखाऊंगा, ठीक है। चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, हमें समय निकालना है तो भैया इनका ऐसे क्रॉस मल्टीपल करोगे आप तो समय बराबर क्या होगा जानते हो, दूरी बटा चाल, ठीक है। समय बराबर क्या सूत्र होगा बच्चा, दूरी बटा चाल। इनको देखते जाओ और समझते जाओ। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मान रखना है, ध्यान से देखना, समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, हमें सिर्फ इसी फार्मूला से मतलब है, बाकी कहानी से मतलब नहीं है। अब मुझे बता दूरी कितनी थी, देखो बहुत जल्दी तो यहाँ नहीं हो सकता कुछ। दूरी थी पहला 100 किलोमीटर, 100 किलोमीटर नहीं थी, समझना। कह रहा कि 60 किलोमीटर की दूरी 30 की स्पीड में गई है, तो यहाँ पर आप रखोगे भाई साहब जो 60 की दूरी थी वो 30 की स्पीड में गई है, मतलब तो 2 घंटे का समय लगा। कितना लगा, 2 घंटे का समय। ये पहले स्टेप में हो गया। इसके बाद इतना ही नहीं, फिर आगे भाई साहब जो 40 किलोमीटर और बच रहा है 100 में से, वो दूरी 20 की घंटे मतलब स्पीड में गई है, ठीक है। तो इसमें भी 2 ही घंटे लग जाएगा भाई साहब। 40 किलोमीटर की दूरी है, 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गाड़ी की स्पीड है, तो 2 घंटे लग जाएगा। और 2 घंटे ये भी लगा था, तो कुल मिलाकर के अब मैं थोड़ा शार्ट कर दे रहा हूँ यहाँ पे, आप समझ जाना। 2 घंटे ये, 2 घंटे ये, कितना हो जाएगा, 4 घंटे, ठीक है। टोटल टाइम कितना लग गया, 4 घंटे। अगर आपके पास जगह है तो आप नीचे भी ऐसे भी लिख लेंगे, ठीक है। दूसरी स्थिति में यहाँ ऊपर लिख दो, पहली स्थिति में समय बराबर दूरी बटा चाल तो बराबर 2 घंटे। दूसरी स्थिति में समय बराबर दूरी बटा चाल, समय बराबर दूरी बटा चाल, दूरी साठ, सॉरी दूरी चालीस, समय दो, मतलब बीस, ठीक है। तो दो घंटे, दोनों स्थिति में दो दो घंटे का समय लगा। टोटल टाइम कितना लगा, चार घंटे। यहाँ पर आप इनको चार से भाग कर दीजिए, टोटल दूरी बटे टोटल समय, एक औसत चाल आ जाएगी पच्चीस की। कितना आ गया बच्चा, पच्चीस किलोमीटर पर घंटे। क्या आ गया, पच्चीस के एम पर घंटे, ठीक है। ये क्या आ गई चाल। समझ में आया? देखिए वीडियो लंबा हो सकता है, ये थोड़ा दो मिनट में इसमें कुछ हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। पच्चीस का एवरेज आया। चलो अगला कह रहा है एक बस अयोध्या से कानपुर तक जाती है जिसकी कुल एक एवरेज दूरी 200 किलोमीटर औसतन मान लिया गया लगभग में, ठीक है, जिसमें से वो 80 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा बाकी की जो 120 किलोमीटर की दूरी है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाती है, तो उसकी औसत चाल बताओ। बताओ औसत चाल बताने के पहले आप टाइम निकालोगे, ठीक है। तो आप क्या निकालोगे भाई साहब, समय। समय बराबर अभी अभी तुम देखे हो क्या होगा, दूरी बटे चाल।
ये फार्मूला था। तो पहले दूरी कितनी चली है? 80 किलोमीटर की दूरी 40 की स्पीड में चली है। तो भाई साहब, पहले समय लग गया आपका दो घंटे। सिर्फ़ समझना है, बस बोलना नहीं किसी को, चलो। फिर दूसरी स्थिति में क्या होगा? आप यहाँ पे लिख दोगे समय टू समय टू, या टी टू भी लिख दो, इंग्लिश में ज़्यादा अच्छा लगता है। हम्म? समय के लोग जैसे टी टू बराबर दूरी मतलब डिस्टेंस डी टू, चाल मतलब स्पीड यानी एस टू, है ना? दूसरी कंडीशन में 120 किलोमीटर की दूरी है 60 की स्पीड है तो 120 बटे साठ, ये भी आ गया दो घंटा। यानी दोनों कंडीशन में भाई मेरे दो दो घंटे का टाइम लग रहा है। अब आप लिखोगे क्या? यहाँ पे लिखो औसत चाल बराबर, औसत चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय। टोटल दूरी 200 किलोमीटर की थी, टोटल समय जो लग रहा है भैया दो दो और ये चार घंटे लग रहा है। सो आपको जो एवरेज आ रहा है वो आ रहा है पचास किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, ये क्या है? औसत चाल है पचास किलोमीटर प्रति घंटे। किसी को कोई डाउट नहीं? नो डाउट देखो ये वीडियो आप लोग बहुत बड़ा देखते नहीं हो, प्रॉब्लम ये है। तो साथ ही मेरे ये होमवर्क कर लेना, नहीं आएगा तो मुझे बता देना कि नहीं आ रहा तो वीडियो नंबर छब्बीस में बता दूँगा, ठीक है? कर लोगे एक बार कमेंट में सभी यस बोल दो, कर लोगे? ठीक है, इसको भी आप होमवर्क कर लेना, नहीं लिख पाए तो वीडियो को थोड़ा पीछे खींच के लिख लो, बैक करके लिख लो, हो गया? ये भी तुम होमवर्क कर लेना, ठीक है? कर लोगे? चलते हैं फिर। PVRstudy एप्लीकेशन में अभी एक अवसर बैच लॉन्च हुई है जल्दी में ही। अगर आप इच्छुक हैं, सीरियसली ganit सीखना चाहते हैं तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके नीचे दिए गए नंबर पर भेज दीजिएगा, आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है? बहुत बहुत धन्यवाद, ढेर सारा thank you, बहुत सारा प्यार रहेगा अगली क्लास का इंतजार। और ये टॉपिक वाले वीडियो सुबह पाँच बजे आपको मिलते हैं और रात नौ बजे से यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री बेसिक लाइव होता है। और बिल्कुल फ्री टोटली पेड वाली कोर्स फ्री पढ़ना चाहते हो तो यूट्यूब पर विंटर बैच फॉलो करिए, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। Thank you, video को लाइक भी कर देना, भूलना नहीं।